मित्रों आचारे चानक के कहते हैं कि इस्तरी अपने जीवन की चार बातें कभी किसी को नहीं बताती अपने पती को भी नहीं और यह चारो ही बातें इस्तरीयों में पुरुशों की अपेक्षा अधेक होती है तो चलिए जानते हैं आचारे चानक के कैनुसार क्या है इस्तरीय की वो चार बाते आगे बढ़ने से पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूले चानक्य ने अपनी नीती में पुरुशों से स्त्रियों की तुल्ला करते हुए उनकी भावनाओं के बारे में बताया ह जो स्त्रियों में पुरुशों की अपेक्षा अधिक होती है पहला भूख आचारे चानक के कहते हैं कि स्त्री का आहार यानि उनकी भूख पुरुशों की तुल्ला में दोगनी होती है किंतु वर्तमान में कई स्त्रियों के साथ ऐसा नहीं है इसकी बजा है आज के समय का र जब पुरुशों से चार गुना ज्यादा होती है वे किसी भी कार्रे को करने से पहले यह जरूर सोचती है कि उस कार्रे का उनके परिवार पर क्या प्रभाव पड़ेगा तीसरा साहस आचारे चानके के अनुसार इस्तरियों में पुरुशों से च्छे गुना ज्यादा साहस होता है वे किसी भी कार्रे को करने की ठान लेती हैं तो पीछे नहीं हटती शायद इसी लिए ही इस्तरियों को शक्ती सरूब भी माना गया है चौथा काम वासना आचारे चानके कहते हैं कि इस्तरियों में काम इच्छा भी पुरुशों से आठगुना ज्यादा होती है लेकिन उनमें लज्जा और सहिंशक्ती भी होने से वहे इसको उजागर नहीं होने देती और धर्म एवं संसकार को ध्यान में रखते हुए परिवार को संभालती है तो मित्रों ये थी आचारे चानके के अनुसार इस्तरियों की चार बातें जो वहे अपने जीवन में कभी किसी को नहीं बताते तो दोस्तों अब दीजिये हमें अजाजत आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए एवं कमेंट में एक बार लिख दीजिए जय श्री कृष्ट